अखिल भारते कॉंग्रेस कमिटी के 84 वे महा धीविशन को संबोधित करते हुए रास्तन परदेश कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष सचिन पाइलेट ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी का गोराव मई इतियास रहा है जिसमें देश को सवतंतरत दिलाने के साथ ही विकास के मुक के साथ काम कर रही है उन्होंने कहा कि हमने पिछले समय में लोकसबा, विधान सबा और इस्थानी निकायों और पंचायत राज के सभी उप चुनाओं में सफलता हासिल की है और आगामी समय में होने वाले विधान सबा और आम चुनाओं में कॉंग्रेस को बड़ी सफलता म सब को साथ लेकर चलने की जो एक नीति राहूल गांदी जी ने बनाई है और कॉंगरेस के त्याक तपस्या बलेदान को जो लोग सुनाव ची देते हैं वो कान खोल कर सुन ले जे राहूल गांदी जी के नित्युत में कोंगरेस पार्टी ने अभी सिर्फ उप्चुनाब जी झाल